नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल में। आज हम बात करेंगे how to do a best title and description for your video so that it can rank nicely. देखिए, आपका title और description जो है बहुत अच्छी तरह से आपको उसको ऑर्गेनाइज करना चाहिए, ठीक है। लेकिन उसको करने का तरीका जो है काफ़ी लेंदी है, इसलिए कई लोग उसको सही तरह नहीं करते। तो मैं कुछ चीज़ें आप लोगों को दिखाऊंगा, जैसे कोई वीडियोस होते हैं जो कि बहुत इफ़ेक्टिव होते हैं। और देखिए, आप जब भी शुरुआत कर रहे हैं कोई भी वीडियो बनाने के लिए अपने नए चैनल के लिए, तो सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि आप title, description और टैग्स बिल्कुल सही तरह करें। देखिए, हर चीज़ का करने का एक तरीका है, आप मैन्युअली भी उसको कर सकते हैं और आप जो है अ, किसी को हायर भी कर सकते हैं। जनरली हम अ, क्या करते हैं, हम लोगों के लिए title एंड description उनके वीडियोज़ के लिए बना के दे देते हैं on the basis of a small cost. तो अगर आप चाहते हैं कि हम आपके लिए करें तो डेफिनेटली हम आपके वीडियोस के लिए title, description और टैग्स बना के भेज देंगे, जो कि आपको अपलोड करना है। कैसे करना है वो सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में, और कैसे कितना इफेक्टिव ये हो सकता है वो भी मैं शेयर करता हूँ। फॉर एग्जांपल, आप देखिए, एक title हम यहाँ पे सर्च करने वाले हैं, तो सबसे पहले मैं गूगल में सर्च करूँगा और यहाँ पे जाऊँगा। ये एक title है जो मैंने यहाँ पे डाला है और मैं यहाँ पे एंटर करता हूँ। तो आप देखिए अभी ये कहाँ रैंक हो रहा है। अभी देखिए कि मैंने लिखा K P astrology live class in Hindi, तो आप देखें ये एक घंटे पहले ये वीडियो पब्लिश हुआ है और ये सबसे ऊपर आ रहा है पहले पेज पे, ठीक है। और दोबारा यही चीज़ अगर मैं यहाँ पे सर्च करूँ यूट्यूब में, अब आप देख रहे हैं ये इनकॉग्निटो विंडो है, ये जो मेरा कोई साइन इन भी नहीं है इसमें, तो इसको अगर मैं पेस्ट करूँगा तो ये कीवर्ड अगेन ये सर्च करेगा और आप देखेंगे मेरा वीडियो सबसे ऊपर आ रहा है, ठीक है। तो ये कैसे हो रहा है, देखिए इसका एक तरीका है, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। आ, लेकिन ये चीज़ जो परफेक्टली करना है, क्योंकि इसमें आपको कीवर्ड रिसर्च भी करना है और एक प्रॉपर description भी लिखना है और उसके बाद title एंड टैग्स भी ढूंढने हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि ये चीज़ हम आपके लिए आपके वीडियो के लिए कर दें, तो definitely we will also can do it and you can hire us on per per video और मे बी एक ग्रुप है या बंडल है, आप परचेज कर सकते हैं। तो क्या तरीका है मैं आपको बताता हूँ। मान लेते हैं आ, मैं एक दूसरे विंडो में जा रहा हूँ। ओके, अब मान लेते हैं हम एक वीडियो सर्च करने वाले हैं, ठीक है। अब जैसे मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ best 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 video editing app, ठीक है, मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ। तो जनरली क्या होता है कि हर वीडियो में एक title होता है, देख रहे हैं आप, ये title है और ये जो शुरुआती चीज़ें हैं ये description है, ठीक है। देखिए, एक तो एक एज होता है बड़े चैनल के पास कि जब वो चैनल बड़ा होता है तो उसके पास एक ग्रुप होता है, मतलब बहुत सारे सब्सक्राइबर्स होते हैं, तो उनके चैनल में ये चीज़ें ट्रैफिक को लाना बहुत आसान हो जाता है। लेकिन जब आप शुरू कर रहे हैं तो ये बेसिक चीज़ें आपके हर वीडियो में एकदम एक्यूरेट होनी चाहिए। अगर वो एक्यूरेट नहीं है तो इनिशियल जो thousand thousand hour thousand subscribers या फोर थाउजेंड आवर वॉच टाइम जो आप कवर करना चाहते हैं, तो वो करने में आपको तकलीफ या डिफ़िकल्टी आ सकती है या डिले हो सकता है। तो इसको करने का तरीका क्या है, मैं आपको वही इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो मान लेते हैं कोई भी किसी भी एक वीडियो को मैं पिक कर लेता हूँ, जैसे इसी वीडियो को मैं यहाँ पे पिक कर लेता हूँ, ठीक है। तो इस वीडियो को यहाँ पे पिक करते हैं और यहाँ पे मैं इसको पॉज कर दूंगा ताकि हमें बेसिक चीज़ें इस वीडियो के बारे में हमें देखनी है। तो मैं यहाँ पे इसको ऑडियो को ऑफ कर देता हूँ, ओके, एंड इसको मैं पॉज कर देता हूँ। तो यहाँ पे जब ये वीडियो पॉज हो गया है तो आप देखेंगे यहाँ पे सबसे पहले हमें क्या नोट करना है, हमें ये नोट करना है कि इस वीडियो का क्या डिस्क्रिप्शन है। तो वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दूसरा क्या इंपॉर्टेंट है, मैं थोड़ा सा इसमें नीचे जाऊंगा तो आप देखेंगे ये जो एरिया है इसे कहते हैं डिस्क्रिप्शन। तो यहाँ पे आपको इसी वीडियो के बारे में टोटल इन्फॉर्मेशन लिखना है, जैसे कि आप अपने ब्लॉग में लिखते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें अगर ये प्रॉपर फील्ड होगा तो डेफिनेटली आपके वीडियोस में ये प्रॉपर एसईओ के रूप में होगा। प्लस इसके साथ साथ क्या चीज़ होती है जो आपको अपडेट करना है, इसके साथ साथ आपको अपडेट करना है टैग्स। तो ये टैग्स जो होते हैं जो हर वीडियो में आप डालते हैं, जैसे आप कीवर्ड्स की तरह करें जो कि टैग सेक्शन में ये कीवर्ड्स होते हैं। तो जब भी आप कोई वीडियो बना रहे हैं, चाहे वो किसी भी टॉपिक पे हो, तो ये तीन चीज़ें ये तीन चीज़ें सबसे इम्पॉर्टेंट है, सबसे इम्पॉर्टेंट है जिसको आपको फिक्स करना चाहिए या जिसको आपको सेटअप करना चाहिए। तो जब भी आप नया वीडियो बनाते हैं तो ये कैसे होता है, जैसे मैं एक एग्जांपल वीडियो मैं आपको दिखाता हूँ। ओके, जब भी आप अपने वीडियो को अपलोड करते हैं उसके बाद आप ये एडिटेबल सेक्शन में पहुंच जाते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको टाइटल को फिलअप करना है। टाइटल जो है आप कीवर्ड से जिसके रिलेटेड आपका ये वीडियो है वो एकदम एक्यूरेट होना चाहिए। प्लस जो है डिस्क्रिप्शन जो होगा वो भी एक डिटेल्ड होना चाहिए, जिसके बारे में related to the primary keyword हो या प्राइमरी टाइटल हो वो आप लिखेंगे। और साथ में आप थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो यहाँ पे एक टैग्स का ऑप्शन होता है। तो आप देख पा रहे हैं जैसे ये टैग्स हैं, ये मल्टीपल टैग्स मैंने यहाँ पे डाले हैं। तो टिल 500 टैग्स आप इसमें डाल सकते हैं, 500 वर्ड्स के टैग डाल सकते हैं। तो ये चीज तीन चीज़ें बहुत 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 ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इसी के बेस पर आपके वीडियोस रैंक होते हैं, इसी के बेस पर लोग title और description को देखने के बाद आपके वीडियो पे आते हैं। तो मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहा और आपको ये पता चला अगर आपको अपना वीडियो रैंक कराना है तो कैसे आप ये title description को फिल करें। एक दिन में चीज़ें रिजल्ट नहीं लाती हैं, मैं बार बार ये कहना चाहूँगा, but it will take some time, but definitely you can produce very good result. उसका मैं एग्जांपल मैंने आप लोगों को दिखाया है एंड इन माई कोर्स ये सारी चीज़ें मैं बताने वाला हूँ, ये मैं कैसे कर रहा हूँ और आप भी कैसे कर सकते हैं। लेकिन if you want us to do your videos that is also possible, you can connect with us. मेरे नंबर आपको दिख रहे होंगे इसी वीडियो वीडियो में। अगर किसी वजह से आप नंबर नहीं ढूंढ पा रहे so you can go to the description tab and you will able to find our number. So thank you very much for watching this video, and if you are first time here, please subscribe and like our video. Thank you.